हेलो स्टुदेंट्स, आर्सिय एड्यूकिशन अब ओनलाइन क्लास में आपका सुवागत है प्रेविध्यारति हूँ, आज की क्लास में अध्यय अपना चलवाता जयो रस्रेंग, उसमें आज अपन टॉपिक बिसकस करेंगे, एमीनो अम, ये आपका प्रोटीन का टॉपिक ह ये कल अपने बात की थी कि प्रोटीन किस से मिलके बने होते हैं, एमीनो अमलों से मिलकर बने होते हैं, तो आज अपन एमीनो अमलों के बारे में बात करेंगे, कल अपने डिसकस किया था कि कुल बीस एमीनो अमल ग्यात है, तो पहले अपन एमीनो अमलों के बारे में बात कर तो देखिए, एमेनो अम्ल, ध्यान से सुनिए वटा थोड़ा सा ये कारबनिक रसायन का टोपिक सेलेक्टेर है, तो यहां पर आपको समझना होगा कि वे कारबनिक योगिक हैं, यह अपने शुरू में कहाता कि आपके जितने भी जैविक अडू है, वो सारे क्या कारबनिक य हैं वे योगव जिन में एमीनों समुन क्रियाप्टक समुन होता है जिसे एमीनों समुन होता है आपका कुनसा? Ns2 उन्त होता है Ns2 और आमलेट वह होता है आपका कार्वाक स्युनिक CWH समुन है ऐसे कारवने की होगी जो एनेस्टू एमीनो समून तता सी डवल एच कारवक्सलिक अम्ल समून से मिलकर बने होते हैं क्या किलाते हैं एमीनो अमले कलाते हैं जो एनेस्टू एमीनो समून तता सी डवल एच कारवक्सलिक अम्ल समून से मिलकर बने होते हैं क्या केलाएं के एमीनो अमल कलाते हैं जैसे अब इसको लिखना चाहें अपने पास्ट में इसे सी अस्टू है एक तरफ मैंने क्या लगा दिया सब्सक्राइब के लगा दिया यह एक प्रक्राइब कर रखें हो गया टाइन अंड जब रेखंड रखें लगाए और शायक विया घ्रेक्ण स्विग सब्सक्राइब नाम मुद लगा रहा है इपन को एम्मीज माल कर बनने वाले क्रियो के देलाएं आपके एमिनो अमल कल आते हैं जैसे ग्लाइसीन और या प्रेक्टरता ग्लाइसीन का शुत्र तोड़ी से नाम आपको जहां रखने हैं उसकी आपकी पास में सोट्रिक बता देंगे जिससे आपको थोड़ी साहिता मिल जाएगी तो परिवास आपकी क्लेर हो चुकी है एमिनो और कार्वोकलिक अमल सम्मू से मिलकर बनने वाले जोगिके कहला हैं आपके एमिनो अमल कल आत क्लियर अब आतारतीन के नाम करण या रूप धित्ति से नाम करते हैं वैसे ही एमिनो अमलो का भी नाम कर्ण होता है तो अपने मात करेंगे आपकरangi का ball we नामकरण के लिए अपनियाब पर क्या काम लेते हैं? रूड पदर्ति काम लेते हैं या कहेंगे रूड नाम काम लेते हैं जिनको अपन किस्ते गुणों के आधार पर इसके आधार पर गुणों के आधार पर या प्राप्ति स्रोत के आधार पर इसके आधार पर प्राप्ति स्रोत के आधार पर इनका पंजा करते हैं नाम करन करते हैं लिए तो लोगे जो नाम दे दिया क्यों गुर्णों के आदार पर या प्रापति सोत पालब किस से अपन और प्राप्त हुए है उसके आदार पर एमीन हों लोगता है नाम घर्ड किया जाता है बात क्लियर है तो यहाँ पर नाम धर्ण में क्या है जो भी नाम है उस नाम के अंग्रेजी वर्ण माला के प्रतम तीन अक्षर नाम करने करते हैं उस नाम का जो अंग्रेजी नाम है उसके प्रतम तीन अक्षर इसके बात करेंगे पन जो नाम आपके पास में आया है इसके आदार पर उस नाम का जो अंग्रेजी नाम होगा उसके प्रतम तीन अक्सर या प्रतम अक्सर या प्रतम अक्सर इसमें अंग्रेजी में इनका नाम करन किया जाता है जैसे बात करों में उजहारन के तोर पर जिसे पर लेलिया ग्लाइसीन अब इसका अंग्रेजी नाम देखो बिटा जी एल वाई इस पूरा नाम है जो पर सोट में कैसे जिखेंगे जी एल वाई आगे पर तम तीन अक्षर यह पर इसको किसे वेक्ट करेंगे जी से वेक्ट करेंगे पर जी से वेक्ट करेंगे पर वास समझ में आरहे होगी बूसर गहां ले सकते हैं पर यहां पर देखिए दुसरा ले लिए पढ़ने यहां पर लाइसी कुन सा ले लिया पर ने लाइसी ल, y, c, e, n, e ल, y, c, e, n, e यह हो गया तो इसका नाम कर लेगा ल, y, c और आप पने पास की क्या रख लेंगे क्लियर तो यहां पर देखें विटा इस तरही के से अपने क्या किया प्रतम तीन अक्षर और प्रतम अक्षर तो ग्लाइसीन का पूरा नाम अंग्रेजी में, g, y, c, e, n, e और यहां पर, g, y, y, or, g जी आपने ले लिया यहां पर वेली, कौन सा ले लिया अपने वेली, रिट, वेली, में क्या होगा, w, a, l क्या होगा वी ए एल और क्या जाएगा अपने पास में वी क्या जाएगा अपने पास में वी तो प्रतम तीन अक्सर और अपने पास में उसका प्रतम अक्सर तो उसे अपने इसको वेक्ष करते हैं इस तरीके से एमिनोमलो का नाम करण किया जाता है यह पुरा नाम हो गया इस क्लियर अब यहां पर जो आपको याज रखने की चीज़े हैं जहां से आपका क्युष्ण आता है एक तो क्युष्ण हो गया कि एमिनुम लोगो परिवासे कीजिए वो परिवास आपके क्लियरली समझ में आ चुकी है अब नाम क्युष्ण हो गया उसके बाद जो इंपोर्ट आविश्ण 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 डेपिनेशन आपको समझने होगी देखो एमिनो आम मतलब क्या हुआ प्रोटीन क्या मतलब हुआ प्रोटीन और प्रोटीन का संस्रेशन का होता है आपका को सीखाने आपको सीखाने है कि इसका मतलब अपने सरीर में जनत्म मतलब प्रोटीन प्रोटीन का संस्रेशन मतलब आपका सरीर आपका पादप को सीखाने अभ्यान आजया सुनुआ मतलब होता है जिसकी आशाकता होती है जिस जो अपन को चीहे ही जरूरी है तो उसको बोलेगे अपन आविशक जिसकी आवसकता नहीं उन्ती है जो अपने पास पहले से ही उपस्थित है आविशक आउटला जिसकी अपन को किसी भी हालत में जरूरत है अनाविशक जिसके अपन को जरूरत नहीं है जो अपने पास पहले से उपस्थित थे, अब आता आति है, परिवास्त, आश्टक मेर उन्हूंच् ADI्ण के जाती है, जिनका निक्वास्तraktion पादम या जन्तूख को सिका में नहीं होता है, उनको किसी बाईये स्रोत, या बोजन के माध्यम से लिया जाता है, या teenager की जाती है, कहें गारते हैं के आविश्रक एमिनो अमल कर लाते हैं दुबरा सुनिए वे एमिनो अमल जिनका संस्रेशन बादप या जन्तु पोसिका में नहीं होता है जिनकी पूर्ति भाईय स्रोत या भोजन के द्वारा के जाती है क्या के लाते हैं आविश्रक एमिनो अमल कर लाते हैं क्लियर बात आती है अनाउशक एमिनो अम्ल की इसकी अनाउशक एमिनो अम्ल अब बात करेंगे तो वे एमिनो अम्ल जिनका संसलेशन पादप या जन्तु को सिका में हो जाता है क्या किलाते हैं अनाउशक एमिनो अम्ल कर लाते हैं वे एमिनो अम्ल जिनका संसलेशन पादपिया जन्तों को सिखा में आसानी से हो जाता है क्या कर लाते हैं अनावश्यक एमिनो अम्ल कर लाते हैं अब अपन आपको सब को पता है कुल एमिनो अम्ल कितने आते हैं 20 एमिनो अम्ल कितने आते हैं अब गर एक चीज़ आले जाएगी तो दूसरीच अपने आप याद रेज़िए। अब इस तर बताया था आपको जिसे ग्लाइसींग लिए पर निक्यानी करता जी लो वाई जी उस्यादार पर इसको पंडू याद रखना है ये दस नाम याद दिने रखने इनके आपको शुरुवात का अंग्रेजी अक्सर याद रखना है आपको जैसे टिप्टोफें के ल लाइशन के लिए एल के लिए अपकर पी आजनिन के लिए ए घ्रुनिन के लिए दिए एक स्ट तूदिन के लिए एच्श इसको वर गैंट टी वी मिल क्या बोलेंगे ट्वी इस सोब्सुत्र हो गया जिसaint ऐसक अपने बूस्त आज़ा सकंते हैं इनके अलावा बज़े वे क्या है अनावशक एमिनो अमल अब आपको वो कोई से भी तुशन दो किन इमनों में से आवसके या अनावशके आप आराम से इनको चाण सकते हो तो ये थे आपके आवशक और अनावशक एमिनो अमल अतलब आज की क्लास में अपने एमिनो अमल के बारे में पूरी जानकारी लेली है उम्मिर करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा आज के लिए इतना ही थिंग टूस्टिमेंट्स